नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Bihar amin 1767 post के रिगार्डिंग, जिसमें कि आप लोगों को बहाली का जो प्रोसेस है वो कब तक होने वाले हैं। जैसे कि पटना हाई कोर्ट की तरफ से आप लोगों की Result पे मोहर लग चुकी है कि अब आप लोगों का Result प्रकाशित हो जाएंगे। क्या कुछ इसमें पोस्ट होने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों का कमेंट आ रहे हैं कि हमारा पोस्ट कौन से मिलेंगे, क्योंकि इस वैकेंसी को बहुत समय हो चुका है। तो उस हम नोटिस भी दिखाएंगे कि क्या कुछ आपके पोस्ट के रिगार्डिंग है और फाइनल जजमेंट आपका कब तक आने वाले हैं, ये भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं कि क्या कुछ बिहार राजस्व विभाग की तरफ से नोटिस निकाला गया है। जैसे कि इसमें दिया गया आप लोगों के पोस्ट के रिगार्डिंग, जो अमीन की जो पोस्ट है 1767 पोस्ट, उसमें किस पोस्टों पर आप लोगों को पद हेतु स्थापित किए जाएंगे वो सारा कुछ दिया गया है। जैसे कि जिला उप समन्वय उसके अंतर्गत अंचल अमीन के अंतर्गत अंचल अमीन के तहत आप लोगों को बहाल किए जाएंगे और जो अंचल अमीन होता है उस पोस्ट पे। उसके बाद हम यदि बात करें तो भूमि सुधार विभाग जो होते हैं उसके अंतर्गत आप लोगों को उप समा समाहर्ता कार्यालय जो होता है वहाँ पे आप लोगों को पोस्टिंग दिया जाएगा। उसके बाद भू अर्जन निर्देशालय होते हैं वहाँ, मतलब तीन जगह आप लोगों को पोस्टेड किए जाएंगे। तो वो आप लोगों को जब मेरिट लिस्ट बनेंगे वहाँ पे आप लोगों को पता चल पाएगा कि हम लोगों को किस पोस्ट पे और कहाँ पे पोस्टिंग मिला है। तो ये सारे अभी अभ्यर्थी भूल चुके थे, क्योंकि इस वैकेंसी को लगभग तीन ईयर चार ईयर होने वाले, 2019 का ही वैकेंसी है। तो सारे अभ्यर्थी कहीं ना कहीं सारे अभ्यर्थियों के मन में डाउट था और सारे अभ्यर्थी भूल भी गए थे। तो इसी के रिगार्डिंग बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, थे तो इसी के लिए हमने आपको ये खोज के लाया और आपको सारा अपडेट बता दिए। और यदि हम बात करें फाइनल जजमेंट के कि हाई कोर्ट फाइनल जजमेंट आप लोगों को कब तक देने वाले हैं, तो वो भी हम लोग इस वीडियो में जान लेते हैं। चलते हैं जो पटना हाई कोर्ट है उसका ऑफिशियली साइट पे और वहाँ से जानते हैं कि आप लोगों की जो केस है उसकी अपडेट क्या है। तो हम लोग आ चुके हैं पटना हाई कोर्ट का ऑफिशियली साइट पे और आप लोग देख सकते हैं इस केस की जो लास्ट हेयरिंग डेट है, एक्शन डेट है, वो 20 दिसंबर शो कर है। 20 दिसंबर को आप लोगों का जो फाइनली था वो डिसाइड हो चुका था, जज जो फाइनल जजमेंट थे वो आ गए थे। और इसमें आप लोगों के जो होते हैं डीलिंकेट करके जो सिंगल जज के सामने जो सुनवाई होती है वो सिर्फ बचा हुआ है। तो इसके रिगार्डिंग आप लोगों का फाइनल जजमेंट जैसे ही आएंगे हाई कोर्ट की तरफ से हम सारे अपडेट आपको बताते रहेंगे। आपका कब तक मेरिट बनने वाला है, कब तक आपका बहाली होंगे, सारे अपडेट हम आपको बताते रहेंगे। तो आप चैनल के साथ बने रहे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको lrc amin और बिहार जो आप लोगों की जो पोस्ट है 1767 वाले पोस्ट अमीन का सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक के लिए इतना ही। Thank you.